तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। देखो एक अच्छा सा क्वेश्चन है, इसमें क्या कहते हैं कि आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, ठीक है। तो चलो ये, ये जो है वो मून है, मून के अराउंड एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट है और ये वाली जो डिस्टेंस है, लास्ट जो ऑर्बिट है, वो ये eta times radius of earth के बराबर है, ठीक है। Moon revolve in a circular orbit whose radius exceed eta times the position of satellite experience. जो सैटेलाइट रिवॉल्व कर रहा है प्यारे बच्चों, वो एक पीछे की डायरेक्शन में इधर एक रेजिस्टिव फोर्स फील कर रहा है, उस फोर्स जो है वो अल्फा टाइम्स वेलोसिटी डिपेंडेंट है, ठीक है। और इस पॉइंट पर जो वेलोसिटी आएगी उसकी डायरेक्शन देखोगे तो भाई मेरे वेलोसिटी टेंजेंशियल होगी ऐसे, क्लियर है। तो ये कहता है जब ये एक वर्ड है स्लाइटली, एक वर्ड है यहाँ पर slightly, slight resistance, uh, due to cosmic dust. Slight resistance का क्या मतलब है? स्लाइट रेजिस्टेंस का मतलब होता है कि जो पाथ है, सैटेलाइट का पाथ है, वो सर्कुलर है, हमेशा सर्कुलर मोशन रह रहा है, सैटेलाइट का पाथ ऑलवेज सर्कुलर मोशन रह रहा है। ऐसा स्लाइट रेजिस्टेंस से पता चला, क्योंकि बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस लगेगा तो अचानक से गिर जाएगा वो, समझ रहे ना। तो नेचर ऑफ पाथ क्या हो जाएगा, बदल जाएगा यार। क्लियर है, बहुत अच्छी बात। एक समय ऐसा आ ही जाएगा, ठीक है ना, एक समय ऐसा आ ही जाएगा कि ये जो सैटेलाइट है बेसिकली मून के सरफेस पर लैंड कर जाएगा और मून की radius यहाँ पे मैं आर ले लेता हूँ। क्लियर है बात को। तो सबसे पहले जो तो वो टाइम निकालना, तो सबसे जल्दी जो फोर्स है तो फोर्स इज इक्वल टू होता है एम ए, और ये force is equal to alpha times V square के बराबर है। मतलब इस क्वेश्चन को करने के दो मेथड हैं, एक एनर्जी मेथड है, एक फोर्स मेथड है। तो आप एनर्जी मेथड से भी कर सकते हो, फोर्स मेथड से भी कर सकते हो, तो दोनों से कर सकते हो। और अभी मैं कर रहा हूँ फोर्स मेथड से, ठीक है। और इस फोर्स को मैं लिख सकता हूँ mass M D V by D T और ये जो है अल्फा टाइम्स वी स्क्वायर। इसका मतलब ये हुआ कि mass M D V is equal to velocity V square is equal to alpha times D T. बात आई समझ में? इसका मतलब ये हुआ कि इस इक्वेशन को मैं बहुत अच्छे से अरेंज कर सकता हूँ। वो आ जाएगा alpha times M D T and that's must be equal to one upon V square D V. अब प्रॉपर लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर दो तो जब टाइम जीरो था तो जो वेलोसिटी थी वो मान लेते हैं वी नॉट था। तो जब टाइम टी हुआ तो वेलोसिटी मून पर लैंड कर गया, उसकी वेलोसिटी भी है। तो यहाँ से देखो लिमिट जब देखोगे तो टाइम जीरो था, ठीक है, तो ये जो वेलोसिटी थी orbital velocity V naught, orbital velocity क्या होती है, जी एम radius, तो radius small R under root, तो अंडर रूट इसका मतलब ये हुआ कि G M over eta times R under root, ठीक है, ये वाली, तो ये इक्वेशन। अब जब टाइम टी हो चुका है तो वेलोसिटी भी की जो वैल्यू आ जाएगी, भी की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी G M over R, moon के सरफेस पे लैंड कर चुका है, at the surface of, at the surface of moon, at the surface of moon, तो मून के सरफेस पे लैंड कर चुका है और at distance, at distance small R, मतलब आर radius पे है। तो यहाँ से टाइम टी, टी जब जीरो था तो ये इतना था। जब इसको इंटीग्रेट करोगे, इसको सॉल्व करोगे तो देखो क्या आता है, यहाँ अल्फा एम और टाइम टी की वैल्यू आ जाएगा। फाइनली जब इसको इंटीग्रेट करोगे तो वन अपान भी की वैल्यू आ जाएगा और ये प्रॉपर लिमिट जाएगा तो वी नॉट अपान भी, मज़ा आ गया। तो यहाँ से टाइम टी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी, टाइम टी की वैल्यू आ जाएगी वो एम अपान अल्फा और माइनस यहाँ से और one upon V minus one upon V naught के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ से टाइम टी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी माइनस एम अपान अल्फा और यहाँ से वी नॉट माइनस भी और ये जो है वी नॉट अपान भी ये वाला। तो यहाँ से तुम देखोगे जब इसको सॉल्व करोगे तो फाइनली, फाइनली जो टाइम टी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी माइनस एम टाइम्स अल्फा और यहाँ से वी नॉट की वैल्यू रखो। वी नॉट क्या था, इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, G M eta R under root और माइनस यहाँ से G M over R surface पे मून के लैंड कर चुका है, डिवाइड कर दूं G M over eta R, G M over eta, G M over eta R under root और मल्टीप्लाई कर दूं G M over R under root और ये, तो फाइनली जब इसमें कॉमन ले लोगे तो माइनस एम अपान अल्फा और क्या कॉमन आ गया है, G M over R under root common आ गया, ब्रैकेट में बचा one minus eta under root और ये ईटा अंडर रूट यहाँ बचा और यहाँ पर जो बचा वो बचा G M over R under root और ये आ जाएगा one upon eta times under root. तो यहाँ से जब इसको थोड़ा सा सॉल्व करोगे तो ईटा ने ईटा को ख़त्म कर दिया और जब इसको सॉल्व करोगे तो टाइम टी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी माइनस एम टाइम्स अल्फा और जी एम ओवर आर, मतलब आर ओवर आर ओवर क्या बन जाएगा भाई, आर ओवर जी एम, खुद सॉल्व करो। और ईटा ने ईटा को ख़त्म किया, one minus eta under root. तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो देखो क्या आता है, तो माइनस साइन को अंदर घुसा दो तो m times m times alpha और R over G M under root बचेगा और इधर बचेगा ईटा माइनस वन। ठीक है, तो आई होप कि समझ में आ गया होगा। तो ये बेहतर तरीके से क्लियर हो चुका होगा ये वाली चीज़। तो फाइनली ये जो एक्सप्रेशन है, finally this is the final solution of this problem. तो आई होप कि आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। ये फोर्स मेथड है, आप इसको एनर्जी मेथड से भी कर सकते हो, बट मैंने एक ही मेथड फोर्स मेथड से कर दिया। तो thanks for watching this video, bye bye, take care.